प्यारी साध संगत जी, प्यार से बोलिए Dhan nirankar ji. आज का टॉपिक है निरंकार को जो भी जाने उसका पार उतारा है। प्यारी साध संगत जी, जो इस परमपिता परमात्मा को जानकर इसकी भक्ति करते हैं तो उनका ही पार उतारा होता है, भव सागर से वही पार उतरते हैं। वरना आज हम संसार की हालत देख रहे हैं कि सभी अज्ञानता में भक्ति कर रहे हैं। अगर हम परमात्मा को नहीं जानते हैं और अज्ञानता में भक्ति कर रहे हैं, अज्ञानता के कारण यहाँ वहाँ हम भटक रहे हैं, तो फिर बात नहीं बनने वाली, क्योंकि अज्ञान और अंधकार इन दोनों से ठोकरें ही मिलती हैं। कि अगर हम अज्ञान के कारण कोई भी काम करेंगे तो वो काम सही नहीं होता है और अंधकार में हम ठोकर खाएंगे। अंधकार में जाएंगे तो रस्सी भी हमें सांप नजर आएगी। तो इसीलिए संत महात्मा समझाते हैं कि सदगुरु के पास आइए और इस परमात्मा को जान लीजिए। सहनशाह जी संपूर्ण अवतार वाणी सब संख्या 145 में समझा रहे हैं कि निरंकार को जान के जो नर मालिक के गुण गाता है, जन्म मरण में कभी ना आए वह जन मुक्ति पाता है। निरंकार को जो भी जाने उसका पार उतारा है, उससे कोई न लेखा मांगे जन्म मरण छुटकारा है। निरंकार को जो नर जाने खाना पीना सब प्रवान, निरंकार को जो नर जाने जो भी पहने सफल तुजान। निरंकार को जो नर जाने कोई निष्फल उसका काम नहीं, निरंकार को जो नर जाने दुख संताप का नाम नहीं। बिन देखे करे अर्चन पूजन भूल रहा है सब संसार, अवतार गुरु यदि करे न कृपा कभी न दिखे यह निरंकार। कि बिना गुरु की कृपा के कभी परमात्मा नहीं दिखता है। सदगुरु कृपा करते हैं और ज्ञान की नजर देते हैं। ज्ञान अंजन गुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश, हरि कृपा ते संत भेटिय नानक मन प्रकाश। कि सदगुरु की जब कृपा दृष्टि हो जाती है तब जाकर हमें ये निरंकार मिलता है, और जो इस निरंकार को जान जाते हैं वही इससे गुण गाते हैं। जब तक हम परमात्मा को जानेंगे नहीं तब तक इससे गुण हम कैसे गाएंगे। जब इसको जान लेंगे, सदगुरु कृपा से जब जान पहचान हो जाती है कि यही परमात्मा है जो अंग संग है, हर पल हमेशा साथ रहने वाला है, तो जब इसका हम एहसास करते हैं, प्रभु का बोध होता है, तब जाकर हम इस मालिक के गुण गाते हैं। जन्म मरण में कभी ना आए वह जन्म मुक्ति पाता है। सहनशाह जी कहते हैं कि जो इसको जान लेता है वो फिर कभी जन्म मरण में नहीं आता है, वो मुक्त हो जाता है, जीते जी उसे जीवन मुक्ति मिल जाती है। निरंकार को जो भी जाने उसका पार उतारा है। कि जो इस निराकार दातार को जान लेता है वो भव सागर से पार उतर जाता है।
उससे कोई न लेखा मांगे, जन्म मरण छुटकारा है। कि फिर जो परमात्मा को जान लेते ब्रह्मज्ञानी होते हैं, फिर उन पर काल का भी कोई जोर नहीं चलता है, क्योंकि वो अकाल पुरख निरंकार के साथ में हमेशा जुड़े हुए रहते हैं और जन्म मरण से छुटकारा उन्हें मिल जाता है। निरंकार को जो नर जाने, खाना पीना सब प्रवान। निरंकार को जो नर जाने, जो भी पहने सफल तू जान। कि जो इस परमपिता परमात्मा को जान जाते हैं तो उनका खाना पीना सब प्रवान है। उठते बैठते सोते जागते हमेशा भक्त जो होते हैं इस निरंकार की मस्ती में रमे रहते हैं, झूमते रहते हैं, इसके ही नगमे गाते हैं और उनका सारा जो काम है वो सफल हो जाता है परमात्मा की कृपा से, क्योंकि परमात्मा को जानते हैं और प्रभु अपने भक्तों के सारे कार्य सफल कर देते हैं। निरंकार को जो नर जाने, कोई निष्फल उसका काम नहीं। कि जो इस परमात्मा को जान जाते हैं उनका कोई भी काम निष्फल नहीं होता है, सब काम सफल हो जाता है। निरंकार को जो नर जाने, दुख संताप का नाम नहीं। कि उनके जीवन में कभी दुख आता ही नहीं है। लेकिन जो परमात्मा को भूल जाते हैं दुख उनके जीवन में ही आता है। कहे हनुमंत विपत प्रभु सोई, जब तब सिमरन भजन न होई। अगर सिमरन भजन नहीं हो रहा है, दातार हमें याद नहीं आ रहे हैं, हम परमात्मा को भूल गए हैं, तभी जाकर जीवन में दुख आएंगे। लेकिन अगर हम परमात्मा को याद कर रहे हैं हर पल, इसको जानकर इसकी भक्ति कर रहे हैं, तो जीवन में कोई दुख संताप कष्ट क्लेश कभी नहीं आते हैं। बिन देखे करे अर्चन पूजन, भूल रहा है सब संसार। कि सारा संसार भूल कर अज्ञानता के कारण बिना देखे जाने पहचाने प्रभु की पूजा अर्चना कर रहा है। अवतार गुरु यदि करे न कृपा, कभी न दिखे निरंकार। कि जब तक सदगुरु कृपा नहीं होती है तब तक ये निरंकार नहीं दिखता है। इंसान आज हम देख रहे हैं सारे संसार में कि कोई जंगल में जाकर कई वर्षों तक वहां तपस्या करते हैं, पहाड़ों में जाते हैं, तो यहाँ पर शहंशाह जी समझा रहे हैं कि तप कर चाहे जाप करा ले, चाहे कितना ध्यान लगा, वेद स्मृति शास्त्र पढ़ पढ़ चाहे अपनी आंख गंवा, कर्म क्रिया और योग साधना पूरा धर्म भी तेरा हो, छोड़ के चाहत जग सारे की जंगल भीतर डेरा हो, कर ले चाहे कर्म अनेकों और दान कर लाल रतन, श्वास श्वास चाहे सिमरन हो, कर चाहे दिन रात यतन, अंग संग कटवा कर अपना हवन यज्ञ तू करता जा, कर करके तू व्रत और संयम कर्ज उम्र भर भरता जा, भाड़ में जो का जो कुछ किया जाना राम का मर्म नहीं, कहे अवतार नाम बिन मानव काम आए कोई कर्म नहीं। कि अंग अंग कटवा कर अपना हवन यज्ञ तू करता जा, कितना भी हम कोशिश कर ले, जतन कर ले, प्रयास कर ले, जब तक सदगुरु नहीं मिलते हैं तब तक परमात्मा की प्राप्ति नहीं होती है। कहे अवतार नाम बिन मानव काम आए कोई कर्म नहीं। किस नाम निरंकार के बिना, इसको जाने बिना कोई कर्म काम नहीं आता है। मन की अग्नि न ठंडी होती तन का वेश बदलाने से, द्वार हरि के मान न पाए चाल अनेकों चलने से। अंत काल में कर्मी तेरे तुझको और फंसाएंगे, नरक स्वर्ग की कैद के अंदर कर्म तुझे ले जाएंगे। तू कर्मों के बंधन कारण फिर फिर योनि जाएगा, मात गर्भ में लटके उल्टा चीखेगा चिल्लाएगा। कोई न होगा संगी साथी रो रो नीर बहाएगा, बन के सुकर श्वास और घोड़ा 84 में आएगा। नाम हरि का जो जन जाने वह ही मुक्ति पाता है। कहे अवतार गुरु का सेवक हरि की महिमा गाता है। कि जो निरंकार को जानते हैं उनका ही पार उतारा होता है। जो इस हरि को जानकर इसकी भक्ति करते हैं, इस निरंकार में मन लगाते हैं, इस निरंकार सदगुरु के सेवक बन जाते हैं, हरि की महिमा निरंतर गाते रहते हैं, तो जीते जी मुक्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर सदगुरु बाबा शहंशाह जी यही बात समझा रहे हैं कि निरंकार को जो भी जाने उसका पार उतारा है। कि जो इस परमात्मा को जान लेते हैं, इसके हवाले हो जाते हैं, दिन रात इसकी भक्ति करते रहते हैं, सेवा सत्संग सिमरन करते हैं, तो प्यारी साध संगत जी उनका लोक सुखी होता है और परलोक भी सुफला हो जाता है। गुरु की महिमा गाने से ही कला क्लेश सब होते दूर। गुरु की महिमा गाने से ही चेहरे पर आता है नूर। गुरु की महिमा गाने से ही तन मन शीतल हो जाता। गुरु की महिमा गाने से ही विष भी अमृत हो जाता। गुरु की महिमा गाने से ही पापी पाक हो जाते हैं। गुरु की महिमा गाने से ही मृतक भी जीवन पाते हैं। पूरे गुरु की महिमा गाए, पूरा गुरु जो दया करे, कहे अवतार गुरु कृपा से मन छूटे जग की माया से। कि गुरु की महिमा गाने से सारे क्लेश दूर होते हैं। जब इस गुरु निरंकार को हम जान लेते हैं, इसकी महिमा दिन रात गाते हैं, तो चेहरे पर नूर आता है, मन शीतल हो जाता है, विष भी अमृत हो जाता है, पापी से पापी भी पावन हो जाते हैं, मुर्दे भी जीवित हो जाते हैं। लेकिन गुरु की महिमा कौन गा सकता है? जिस पर गुरु कृपा होती है, गुरु की दया मेहर होती है, वही गुरु की महिमा गा सकता है। और जब गुरु कृपा होती है तो ये झूठी माया है जग की, इससे फिर हम ऊपर उठ जाते हैं और फिर हमारा जो मन है परमात्मा में लग जाता है। और ये सब सदगुरु की कृपा है।
जब सदगुरु की कृपा होती है तो फिर चेहरा खिल जाता है। गुरु शिष्य के सुअदरों पर केवल गुरु का गान रहे, दिल में प्यार नाम ले हरदम, ध्यान वही मन प्राण रहे। शिष्य गुरु की आंख से देखे, गुरु के कान से सुनता है, शिष्य ज्ञान सरोवर में से हीरे मोती चुनता है। गुरु की मूरत मन में धारे, दिल में परोपकार रहे, हर वक्त हर हाल के भीतर जुड़ी गुरु से तार रहे। शिष्य गुरु का देख के माया, मन अपना भरमाता ना, कहे अवतार गुरु के शिष्य को और कोई भी भाता ना। कि गुरु और शिष्य का एक प्रेम, एक अटूट बंधन है। और जो सेवक होते हैं, जो गुरुसिख होते हैं, उनके मन मंदिर में हमेशा गुरु की मूर्ति होती है। शिष्य का तन व प्राण सदगुरु, ध्यान इसी का धरता है। जग कितनी ही करे बड़ाई, मान न मन में करता है। शब्द गुरु का धन सेवक का, प्यार गुरु का जीवन सार, नाम गुरु का पल पल सुमरे, गुरु को समझे प्राणाधार। गुरु का सेवक रहे अलेप, कभी न माने हर्ष विचार, कभी न माने हर्ष विषाद। हर वस्तु को मान गुरु की, पाता है जीवन अहलाद। मन में जलता प्रेम का दीपक, होठों पर अरदास रहे, कहे अवतार के ऐसे शिष्य के सदगुरु पल पल पास रहे। गुरु दर्शन का फल उत्तम, मन की मैल गंवाता है। गुरु चरणों की ले ले धूली, मन मैला धुल जाता है। जो भी गुरु की कर ले संगत, यश हरि का गाता है। निराकार के पावन ग्रह में वास वही नर पाता है। वचन गुरु के हैं अति मीठे, कान को लज्जत मिलती है। दूर दिलों की भटकन होती, मन को राहत मिलती है। पूरे गुरु की पूरी शिक्षा कभी न मिटने पाती है। पूरे सतगुरु की यह शिक्षा कभी न आती जाती है। बेअंत है गुरु की महिमा, कर न कोई उल्लेख सके। कहे अवतार आप यदि चाहे तो यह मानव देख सके। क्योंकि ये बेअंत इस परमपिता परमात्मा को वही जान सकता है जिस पर सदगुरु की कृपा होती है। जब सदगुरु चाहते हैं, सदगुरु कृपा करते हैं, तो इस निरंकार के दर्शन करा देते हैं। और फिर ये निराकार जो है ये खुद आकर भक्तों के दिल में बैठ जाता है। निरंकार है जग का करता, वास जिस घट करता है। मृत्यु सदा ही कांपे, उससे धर्मराज भी डरता है। विरला जन ही सच्चे गुरु से इस अमृत को पीता है। जो नर पी ले इस अमृत को, सदा सदा वह जीता है। आठों पहर जो सच्चे मन से जाप हरि का करता है, हरि भी ऐसे भक्त जनों के सारे कारज करता है। माया में ना फंसे जगत की, और न मन को ललचाए। आस हरि की मन में रखे और कोई आस लगाए ना।
दीप जैसे अंधेरे अंदर जले तो अपना नूर करे, कहे अवतार या सदगुरु दाता सेवक के भ्रम दूर करे। जिस घट में ये सदगुरु निरंकार का वासा होता है उसके सारे भ्रम दूर हो जाते हैं। निरंकार है गुणों से ऊंचा, आप ही हर गुण वाला है, हर एक शय में वास इसका, पर हर शय से बाला है। अपनी करनी आप ही जाने, आप ही खेल रचाता है, अपनी हस्ती आप ही जाने, अपने आप जनाता है। निज इच्छा से प्रकट होता, इच्छा हो छिप जाता है, आप बनाए आप बिगाड़े, जो इच्छा कर पाता है। स्वयं आप है अपने जैसा, कोई न इसका सानी है। आप शरीर और आप आत्मा, हर एक जान का जानी है। एक ही सूरत, एक ही सूरत रंग अनेकों, इसी एक का ताना बाना है। आप ही सागर लहर किनारा, इसी ने पार लगाना है। यह रचना जो रंग बिरंगी, लीला इसकी सारी है। कहे अवतार की जिसने समझा उसकी महिमा न्यारी है। कि इसकी महिमा अनंत है, है बेअंत महिमा तेरी दाता अपरंपार। और जो इसकी महिमा को समझ जाते हैं, और इसकी महिमा को समझना इतना आसान नहीं है, जब गुरु कृपा होती है तभी कोई इसके बारे में जान समझ सकता है। तो आइए प्यारी साध संगत जी, हम सब बहुत ही किस्मत वाले हैं कि सदगुरु के चरणों में हमें जगह मिली, सदगुरु ने अपना बनाया और निरंकार का दीदार कराया, प्रभु के दर्शन कराए। तो जो हरि के दर्शन कर लेते हैं उनका पार उतारा हो जाता है। निरंकार को जो भी जाने उसका पार उतारा है। प्यारी प्यारी साध संगत जी, प्यार से बोलिए Dhan nirankar ji.